इस वीडियो में आपको बताऊंगा, इस तरीका का प्लेट में कोई भी डिग्री में भी ग्रेंडिंग करना हो, भेवल ग्रेंडिंग करना हो, तो कैसे ग्रेंडिंग करेंगे, कितना mm बैक ग्रेंडिंग करेंगे, कि जितना डिग्री में हम चाहे उतना डिग्री में भी बना है तो हम कैसे मारेंगे या फिर 40 डिघरी में भी मारना है तो कैसी मारेंगे इतना इम हम बैक ग्रेटिंग करेंगे कि ये 40 डिघरी में भी हो जाए या फिर 45 डिघरी में हो जाए इसकMe Ķ्में आपको यह देखने हैं कि adjustments लेना होता है اور इसमे इसमें हमें कितना consider já度 2.5 degree में grinding करना है आपको यह दिखना है कि हमें कितना degree में इसमें grinding करना है इसके बाद यह फर्मूला है degree into 10 और into thickness degree into 10 करना है जो calculator में 10 थीता आता है degree into 10 जो answer आएगा into thickness तो जीतना mm आएगा उसमें हम ऐसे back grinding करेंगे तो मैं आपको एक कल्कुलेटिंग करके दिखायाता हूँ अपने मोबाइल पे किस तरीका से करना है ताकि 10 थीटा और साइन थीटा हमें दिखाई दे मालेजी इस प्लेट में हमको 38 डिगरी में भी ग्रेंडिंग करना है तो हम यहाँ पे लेंगे 1038 यहाँ पे देखिए हमको 38 डिगरी में ग्रेंडिंग करना है तो हम यहाँ पे 38 लिख देंगे 10 लेकरके यह वाला जो 10 है हम सेलेक्ट करेंगे और बराबर कर देंगे इस तरीका यहां पर लिखती है तो यह देखिए यहां पर आगया एंसर 12.5 तो 12 mm अगर हम बैक ग्रैंडिंग करेंगे 12.5 mm तो यह थर्टी एट डिग्री में हो जाएगा इस तरीका से आप इस फर्मूला का यूज कर सकते हैं हम माल लिजेगे कि हमको 37.5 डिग्री में मारना है तो सेम वही चीज है यहां पर हम टैंट सेलक करेंगे और यहां पर लिखेंगे 37.5 और बराबर कर देंगे जो एंसर आया हुआ उसमें इंटू 16 mm थिगनेस इसका जो प्लेट का जो थिगनेस है 16 mm है तो हम यहां पर इसको बर 12.2 mm लेना है यानि कि 12.2 यानि 12 mm लेंगे और 38 डिग्री के लिए दिया था 12.5 था और इसमें 12.2 है तो सेम ही है सेम इसी तरीका से आपको फर्मूला यह यूज करना है तो फ्रेंट जो एंसर यह आया हुआ है 12.2 या 12.5 हम इसमें इस तरीका से सीधा लाइन एक मार्किंग कर देंगे और मार्किंग करने का बाद इस पर हम ग्रैंटिंग करेंगे इस तरीका से अब हमने इसको बैवल लगा दिये बैवल लगा के हमने अपना जो जोएंट हमने जोएंट करना है उसकी अलाइनमेंट कर दिये अलाइनमेंट करके फिर हमने टैकिंग भी की है इस तरह हमने आपको पूरा दिखाया कैसे हमने बैवल लगाई बैवल लगा के जॉइंट के लाइमेंट की और जॉइंट टैकिंग करवा दिया